दोस्तों आपको बतादे इस वक्त हम जंतर मंतर पर हैं और जंतर मंतर पर लगातार प्रोटेस्ट चल रहा होता अर्णवाचल परड़ेश के लोग कुछ यहां आए हुए और प्रदर्शन कर रहे हैं लगातार इनकी क्या मांगे इननी जाने कोशिस करेंगे और क्या सर्ग क् इसू है आर पीसी जो निवास परमान पत्र तो यह जाने वाला नवेंबर मेहना में 2022 तो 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 तरीकों हम लोग का जो निवास परमान पत्र है उनाचल सरकार वह हम लोग को कैंसल कर दिया तो आभी हम लोग को जो बेसिक्स दोकुमेंट है एडूकेशन में चाहिए होता ह है अगर हम लोग फोस में जाने के लिए रिदी होता है तो वो बेसिक्स दोकुमेंट हम लोग को चाहिए तो वह हम लोग को मतलब देने के लिए दिल नहीं है तो कैंचल कर दिया सोदो तरीकों नाचल गर्मेंट का दूआरा है कर दिया सोचे कितनी बड़ी बात है वी देश में भारती जंता पाटी की सरकार है जो यह कहते हैं कि हम पाकिस्तान बंगलादेश और अफगानिस्तान के जिए हिंदू सरणारती उनको हम यहां सिटीजनशिप देंगे और उनको बसाएंगे लेकिन जो हमारे ही देश के अरुनाचल परदेश के हिंदू समाज के लोग हैं उन्हीं कि सिटीजनशिप खतम करने की बात यहां की जा रही है सरकार से मोधी सरकार से क्या कहेंगे आप लोग का भुष खत्रे में हैं हम लोग का जो आने वाले पिरी वह खत्रे में है जो सरकार उनाचल सरकार के दुवारा जो केंचेलिशन किया गया है जो आर्पीसी जो वाहा में हम लोग का दो समास का समुदाई रहते हैं चकमा और हाजंग तो लगभग 65,000 आत्मी वाहा में प्राभविट होगा तो यह कहना है मुदी जी को हम लोग दिया था भारती पार्टी को दित उसके बाद हैं कि सिटिजिन सिफ खत्म के सार आपका क्या नाम है मंगल मंगल जोटी सक्मा सर क्या मामला है आपका क्या मामला बूद्ध समाशी क्या है जो हम लोग का ओंपियास के चल हुए उसके लिए मतलब आए हुए हैं यहां पर तो यह वह कर दिए निए आपकी सिटिजन सिप खतम कर दी गई है यह जी जी मोदी सरकार और को कॉइए इसके बाद भी आपकी सिटिजन सिप खतम कर दीगे है Jee, तो क्या कहना चाहेंगे St Всем लिए हम लोगों का आरवा teh होता है प्राइभ करने के लिए और चता सा मतलब प्राइभ करने के लिए वह मतलब जाल ही जाल हम लोगों को दिया जाए है चलिए बहुत-बहुत शुक्रया तो देखें आपको बता देंगे यह बहुत समाज से हैं इदार हिन्दू समाज के करीब हजारों की संख्या में यहां लोग आये हुए हैं जो यह मांग कर रहे हैं कि जो उनकी सिट्रिजन सिप है उसको खतम ना की जाये यह भी हिन्दू समा भारती हैं उनको हम यहां सिटिजन्सिप देकर जगा देंगे लेकिन आप सोचते हैं कि हमारे देश में सब अर्मनाचल परदेश में हो रहा है वहां भारती जनता पार्टी का शासन है आप क्या सोचते हैं कमेंट्स बाक्स में हमें जरूर बताएं शुक्रिया